हेलो दोस्तों, Open4Learn चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो जिस तरह से भारत के वैज्ञानिक दिन प्रतिदिन नए नए मुकाम को हासिल कर रहे हैं और अपने काबिलियत के तौर पर भारत का नाम दूसरे देश में एक लार्जेस्ट कंट्री के तौर पर जिस प्रकार से उभरा है, उसे देखकर अब लगता है कि अब वह दिन दूर नहीं है जब अमेरिका को भी सोचने पर मजबूर करने वाला है। हमारा देश भारत, हम बात कर रहे हैं भारत में बने एक ऐसे सबमरीन की जो कि एरोवाना नाम से फेमस हो रही है। इसी विषय को देखते हुए भारत के मुंबई बेस्ड कंपनी मजगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड यानी कि MDL ने एक ऐसा सबमरीन बनाया है जिसे देख अमेरिका बौखला गया है। इस सबमरीन के निर्माण को लेकर अब अमेरिका भारत पर प्रेशर बनाने लग रहा है ताकि भारत सबमरीन की टेक्नोलॉजी को ट्रांसफर कर दे। तो आइए जानते हैं क्या कुछ खास है इस सबमरीन में जिसके पीछे अमेरिका हाथ धोकर पड़ चुका है और इसकी टेक्नोलॉजी हमसे मांग रहा है। Midget Submarine बनाने के पीछे भारत के वैज्ञानिकों का सिर्फ एक ही मकसद था ताकि दुनिया को इस बात का पता लग सके कि भारत किसी से भी कम नहीं है और ऐसी सबमरीन को खुद भी बना सकता है। लेकिन अभी आप सोच रहे होंगे कि आखिर Midget Submarine किसे कहते हैं। तो आपको बता दें, Midget Submarine को आमतौर पर छोटी पनडुब्बी भी कह सकते हैं। इसका वजन 150 टन से कम होता है। यह सबमरीन इतनी छोटी होती है कि जब वह पानी के अंदर गोता लगाती है तो दुश्मन देश के बड़े बड़े सबमरीनों को भनक तक नहीं लगती। इसकी स्पीड महज दो नॉट की होती है, जिसकी वजह से जब वह दुश्मन देश के समुद्री सीमाओं को लांघती है तो उनकी ऑटोमेटिक रडार सिस्टम इन पनडुब्बियों को डिटेक्ट नहीं कर पाता है और इनके तेज तरार हमले का शिकार बन जाता है। इस सबमरीन में लोगों की बैठने की क्षमता कम है। इसमें एक बार में ज्यादा से ज्यादा नौ ही लोग बैठ सकेंगे। इमरजेंसी की हालात में अगर मिलिट्री मिशन को अंजाम देने के लिए कहा जाए तो छह से नौ लोग बैठकर अपने टारगेट तक पहुंचकर दुश्मनों को निस्ता नाबूद कर सकते हैं। इसमें सिर्फ इतना इंतजाम किया गया है कि कमांडो बैठकर जाए और मिशन को अंजाम देकर वापस आ जाए। इस सबमरीन में हथियार और मिसाइलों का खास इंतजाम किया गया है, जिसमें आधुनिक मिसाइलों के अलावा टोरपीडो जैसे कई हथियार शामिल हैं। वही बात करें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की, तो उनके नेतृत्व में भारत ने वह मुकाम हासिल किया है जिस वजह से भारत आज उन देशों के बराबरी कर रहा है जो कभी संभव नहीं हुआ करता था। भारत ने पहले कई इंटरनेशनल प्रेशर सहे हैं और कितनी बार हमारी भारतीय नौसेना को अपने आधुनिक हथियार से मार गिरा दिया जाता था, लेकिन Midget Submarine भारत के लिए एक ब्रह्मास्त्र का रूप साबित हुआ है। इस सबमरीन को बनाते ही अमेरिका इंटरनेशनल लेवल पर सुरक्षा को लेकर प्रेशर बनाने लगा है। अमेरिका चाहता है कि भारत इस एरोवाना सबमरीन की टेक्नोलॉजी अमेरिका को सौंपे और इजाजत मिलने पर इसे समुद्री इलाकों में उतारे, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री ने इस बात को लेकर साफ साफ मना कर दिया है।
दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि हमारे वैज्ञानिकों की यह तकनीक हमारे देश से बाहर ना जाए तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए और साथ ही इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि यह आपके लिए एक सेकंड का काम है, पर इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो दोस्तों, अमेरिका इस सबमरीन को लेकर इसलिए पागल है क्योंकि भारत इस सबमरीन को समुद्र के अंदर सीक्रेट ऑपरेशन के लिए इंडियन नेवी को सौंपने वाला है। इसके जरिए कम कमांडो के साथ किसी भी तरह का सैन्य अभियान या सीक्रेट मिशन दुश्मन देश के खिलाफ भारत आसानी से करना चाहता है। तो बता दें कि नौसेना के पास वर्तमान में 16 पारंपरिक पनडुब्बियां सेवा में हैं, जिनमें सात रूसी किलो श्रेणी की पनडुब्बियां, चार जर्मन एचडीडब्ल्यू पनडुब्बियां और पांच स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बियों शामिल हैं। लेकिन भारत अपने सैन्य ताकत को बहुत तेजी से बढ़ा रहा है और इसके तहत भारत का सबसे महत्वपूर्ण पनडुब्बी कार्यक्रम प्रोजेक्ट 75 के तहत भारत का लक्ष्य एक संयुक्त उद्यम अपने वैज्ञानिकों के साथ कई स्वदेशी हथियार और पनडुब्बियां बनाने की तैयारी में जुट चुका है। बता दें कि तैंतालीस हजार करोड़ रुपए की पनडुब्बी कार्यक्रम प्रोजेक्ट पी 75 के तहत भारत का लक्ष्य एक संयुक्त उद्यम के माध्यम से बेहतर सेंसर और हथियारों और एआईपी से लैस छह उन्नत पारंपरिक पनडुब्बियों का निर्माण कर रहा है। एआईपीपी सिस्टम एक पनडुब्बी को लंबे समय तक पानी के अंदर रहने की अनुमति देता है, जिससे इसका पता लगाना अधिक कठिन हो जाता है। लेकिन जिन पनडुब्बियों में एआईपी सिस्टम लैस नहीं होता है, उन्हें अपनी बैटरी चार्ज करने के लिए पानी से बाहर आना पड़ता है। अगर एआईपी पनडुब्बियों की बात करें तो वह केवल जर्मन पनडुब्बियों के पास है, लेकिन भारत इस तकनीक में महारत हासिल करने के लिए बहुत तेजी से काम कर रहा है और इसलिए अमेरिका ने एआईपी तकनीक की प्रासंगिकता पर बहस शुरू कर दी है ताकि भारत को सुपर पावर कंट्री बनने से रोका जा सके। वहीं भारत ने अक्टूबर 2023 में 3.75 अरब डॉलर का एग्रीमेंट रसिया के साथ साइन किया है, जिसमें दोनों देश मिलकर अपनी आधुनिक टेक्नोलॉजी को शेयर करके कई पनडुब्बी बनाए, जिसमें पहली पनडुब्बी आईएनएस कलवरी दिसंबर 2017 में, दूसरी पनडुब्बी आईएनएस खंडेरी सितंबर 2019 में, तीसरी आईएनएस करंज मार्च 2021 में, चौथी आईएनएस वेला नवंबर 2021 में और पांचवीं आईएनएस वागीर जनवरी 2023 में बनाई गई है। छठी पनडुब्बी जिसका नाम वागसीर रखा गया है, इसका परीक्षण पहली फेज से गुजर रहा है और 2024 की शुरुआत में नौसेना को सौंप दी गई है। तो वही यह सारी पनडुब्बियों मॉडर्न फैसिलिटी और लॉन्ग रेंज मार्ग क्षमता के साथ तैयार की जा रही हैं। वहीं यह पनडुब्बी बनने के बाद भारत अपने डिफेंस मिसाइल और वाटर पावर सिस्टम में तीसरे नंबर की मुकाम हासिल कर लेने वाला है। भारत के इस बढ़ती हुई लोकप्रियता को देखकर आपको कैसा लग रहा है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो में एक लाइक करके अपने मित्रों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके। इसी तरह और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेलेक्ट करें। धन्यवाद। जय हिंद।